अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में बताएंगे कि फ्रीलांसर्स के लिए digital nomad visa क्या है और ये कैसे मिलता है। Nomad visa अमूमन वक्ती वर्क वीज़ा होता है जिस पर आप जाते हैं और एक साल से चार साल तक किसी भी मुल्क में रहते हैं और वापस आ जाते हैं। लेकिन चंद ममालिक में इसे शहरियत हासिल करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। दुनिया भर के कई ममालिक में फ्रीलांसर्स और ऑनलाइन काम करने वालों को मुतवज्जह करने के लिए nomad वीज़े का इजरा किया जा रहा है, जिसके लिए मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार और शराइत रखी गई हैं। अब यहाँ ये जानना भी ज़रूरी है कि ये वीज़ा क्या है और इससे कैसे हासिल करके फ़ायदा उठाया जा सकता है। digital nomad वीज़े को रिमोट वीज़ा भी कहते हैं। ये वीज़ा दरअसल ऐसे वर्कर के लिए होता है जो अपना काम दुनिया में कहीं भी बैठकर कर सकता है, जिसमें फ्रीलांसर्स आते हैं। ये वीज़ा पचास से ज़ायद ममालिक दे रहे हैं। अब यहाँ ये सवाल आता है कि हमें किस मुल्क का वीज़ा लेना चाहिए। इसमें आपने अपनी ज़रूरत को देखना है। सबसे पहले तो ये देखें कि आप इस मुल्क में जाकर बसना चाहते हैं या आप वक्ती तौर पर जगह तब्दील करके काम करना चाहते हैं। अमूमन ये वक्ती वर्क वीज़ा होता है। आप जाते हैं और एक से लेकर तीन चार साल तक वहाँ रहते हैं, फिर अपने मुल्क वापस आ जाते हैं। दूसरा, आप इसे मुस्तकिल रिहाइश की तरफ भी ले जा सकते हैं। दूसरी अहम बात जो यहाँ देखने की ज़रूरत है कि आप क्या फैमिली को साथ लेकर जाना चाहते हैं या अकेले जाना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम हंगरी के nomad वीज़े की बात करें तो वहाँ आप फैमिली को लेकर नहीं जा सकते। एक और अहम चीज़ जो यहाँ जानने की ज़रूरत है कि वो कौन से ममालिक हैं जो digital nomad वीज़े के बाद आपको वहाँ की मुस्तकिल शहरियत देंगे। जैसे अगर हम Estonia की बात करें तो Estonia के वीज़े में तौसी मुमकिन नहीं, यानी वहाँ आपको मुस्तकिल शहरियत नहीं मिल सकती। Portugal एक ऐसा मुल्क है जहां अगर आप digital nomad वीज़े पर पाँच साल तक रहते हैं तो आप इसको मुस्तकिल रिहाइश में तब्दील करवा सकते हैं, जिसके बाद आपको वहाँ की शहरियत मिल जाती है। इसी तरह अगर हम Germany के nomad वीज़े की बात करें तो यहाँ का आपको एक फ़ायदा ये हो सकता है कि बाकी ममालिक ये कहते हैं कि आपकी एक हद तक आमदनी होनी चाहिए। जैसे Croatia के nomad visa के लिए तेईस सौ यूरो आपकी आमदनी होनी चाहिए। Dubai के लिए आपकी आमदन पाँच हज़ार यूरो होनी चाहिए। कुछ ममालिक आपसे पच्चीस सौ से पाँच हज़ार यूरो माहाना आमदन मांगते हैं, लेकिन Germany में इस तरह की कोई शर्त नहीं है। Germany के लिए अगर आपकी आमदन इतनी नहीं है लेकिन आपके पास नौ हज़ार यूरो बैंक में पड़े हुए हैं तो आप अपना प्रोजेक्ट का कॉन्ट्रैक्ट दिखाकर Germany जा सकते हैं।
अगर हम सबसे सस्ते मुल्क की बात करें तो वो Portugal है। आपकी माहाना आमदन अगर 705 यूरो भी है तो आप Portugal का digital nomad visa अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम और ममालिक की बात करें तो यूरोप के काफ़ी ममालिक आपको digital nomad visa दे रहे हैं। इसके अलावा गल्फ़ ममालिक जैसे Dubai, ट्रॉपिकल में थाईलैंड और मालदीव ये वीज़े दे रहा है। इस वीज़े को लॉन्च करने की वजह डिजिटल पूल को अपनी तरफ खींचना है, फॉरेन रेमिटेंस लेकर आना और टैक्सेशन का हिस्सा बनाना। कोरोना की वबा के बाद ये काफ़ी हद तक मुमकिन हो गया है और यही वजह है कि इन ममालिक ने digital nomad की इजाज़त दी है। इस वीज़े का इजरा दो साल पहले शुरू हुआ था और अभी भी ये अपने इब्तदाई मराहिल में है। कई ममालिक इसमें मुसलसल बेहतरी ला रहे हैं और इसमें मज़ीद आसानियाँ पैदा की जा रही हैं। अगर digital nomad वीज़े की फ़ीस के बारे में बात की जाए तो इसकी फ़ीस पैंतीस यूरो से शुरू होकर दो हज़ार यूरो तक जाती है। nomad visa की ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स अवेलेबल हैं, जिससे आप ऑनलाइन ये वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं या आप किसी कंसल्टेंट से रजू करके उनकी खिदमात भी हासिल कर सकते हैं।